नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत देश मालदीव के बारे में। मालदीव आधिकारिक तौर पर मालदीव गणराज्य है। मालदीव अनेक द्वीपों से मिलकर बना हिंद महासागर में स्थित एक द्वीप देश है और यह भारतीय उपमहाद्वीप के निकट है। जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से मालदीव एशिया का सबसे छोटा देश है। मालदीव की कुल जनसंख्या तीन लाख छियानवे हज़ार के आसपास है। मालदीव में सिर्फ मालदीवीय जाति के लोग बसते हैं। उनमें से ज़्यादातर लोग इस्लाम धर्म का पालन करते हैं, जो सुन्नी समुदाय के लोग हैं। मालदीव का कुल क्षेत्रफल दो सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है। मालदीव की राजधानी माले है। यह मालदीव का सबसे बड़ा शहर और लगभग एक लाख तीन हज़ार लोगों का निवास स्थान है। मालदीव की जीडीपी 8.608 बिलियन डॉलर है। मालदीव की अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से पर्यटन और मछली पकड़ने पर आधारित है। मालदीव ने पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए अपने यहाँ 70 से ज़्यादा द्वीपों को विकसित किया है। मालदीव पृथ्वी पर मौजूद सभी द्वीप देशों में सबसे नीचा द्वीप देश है, जो समुद्र तट से सिर्फ 2.5 मीटर ऊंचाई पर स्थित है, जिसके कारण सुनामी में पूरा देश समुद्र के पानी में डूब सकता है। दोस्तों, पर्यटन जीडीपी का 28 परसेंट और मालदीव के विदेशी मुद्रा का 60 परसेंट से अधिक है। 90 परसेंट से अधिक सरकारी कर राजस्व, आयात शुल्क और पर्यटन संबंधी करों से आता है। मालदीव में 100 शादियों में से 70 के तलाक हो जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार यह दर विश्व में सर्वाधिक है। राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में माले में आधिकारिक रूप से एक इंटरनेट कैफे का उद्घाटन किया था। मालदीव को आज़ादी 26 जुलाई 1965 को मिली और तीन साल राजशाही शासन के बाद 11 नवंबर 1968 को राजशाही समाप्त कर दी गई। मालदीव गणतंत्र के पहले राष्ट्रपति इब्राहिम नासिर बने। मालदीव को 2006 में वर्ल्ड ट्रेवल अवार्ड्स में दुनिया की बेस्ट डाइव डेस्टिनेशन के खिताब से नवाजा गया था। मालदीव में लगभग 6 लाख लोग प्रतिवर्ष घूमने आते हैं और यह संख्या साल दर साल बढ़ती ही जा रही है। जलवायु परिवर्तन के कारण मालदीव तीसरा सबसे लुप्तप्राय राष्ट्र है। 2008 में मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद ने ग्लोबल वार्मिंग में अपनी चिंताओं के कारण भारत, श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया में नई ज़मीन खरीदने की योजना की घोषणा की थी और समुद्र के बढ़ते जल स्तर से बहुत से द्वीपों के पानी में डूब जाने की संभावना थी। भूमि की खरीद पर्यटन द्वारा उत्पन्न निधि से की जाएगी। मालदीव के समुद्र में कई तरह की शार्क मछली की प्रजातियां पाई जाती हैं, जो दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं और लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करती हैं। मालदीव के होटल को छोड़कर सड़क पर और समुद्र तट पर शराब लेकर नहीं जा सकते।
ऐसा करना गैरकानूनी है। मालदीव में दूसरे देशों की तरह सैटरडे और संडे को वीकेंड नहीं होता, बल्कि फ्राइडे और सैटरडे को होता है। दोस्तों, ये थी मालदीव के बारे में कुछ जानकारियाँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।